और अष्टमी नवमी की तरह विजयदशमी का भी पर्व भारत में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। दरअसल ये पर्व अधर्म पर धर्म की जीत का उत्सव है। इस दिन शस्त्र पूजन की भी परंपरा है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लिए ये दिन काफी महत्वपूर्ण है। पिछले पचानवे सालों से हर वर्ष संघ के नागपुर कार्यालय में विजयदशमी के दिन शस्त्र पूजन कर सरसंघचालक का उद्बोधन भी अहम होता है।
भारत में अश्विन मास में मनाए जाने वाला पर्व विजयादशमी बुराई पर अच्छाई, अन्याय पर न्याय और अधर्म पर धर्म की जीत का उत्सव है। तो दूसरी ओर यह हमारे ऐतिहासिक परंपराओं के निर्वहन का त्योहार भी है। इस दिन लोग शस्त्र पूजन भी करते हैं। जीवन में उचित स्थान पाने के लिए शास्त्र और शस्त्र दोनों का उपयोग होता है। इसी अवधारणा का पालन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी करता है।
इस विजयादशमी के उत्सव के लिए आप देखेंगे अनेक वर्षों से हो रहा है तो उसके अनेक भाग हैं। मतलब उस दिन स्वयंसेवक पथ संचलन भी करते हैं, शारीरिक कार्यक्रम भी होते हैं मैदान पर, सामूहिक गीत होता है, फिर एक घोष जो कि बड़ा अट्रैक्शन का विषय है समाज में, तो घोष का प्रत्यक्षिक वो भी वहाँ पर देखने को मिलता है। और उसके बाद में परम पूज्य सरसंघ चालक जी का उद्बोधन उस दिन होता है। ये विजयदशमी के कार्यक्रम पूरे तय रहते हैं नागपुर के, विशेषकर।
दरअसल राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना साल 1925 में विजयदशमी यानी दशहरे के दिन ही डॉक्टर केशव हेडगेवार द्वारा हुई थी। तब से लेकर आज तक हर साल राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ विजयदशमी के अवसर पर शस्त्र पूजन करता है। इस दिन सरसंघ चालक का उद्बोधन भी होता है। ये सिलसिला करीब पचानवे सालों से लगातार चला आ रहा है।
कि परम पूज्य सरसंघ चालक जी जितने भी आज के हैं, पहले भी, इनका देश भर में अनेक स्थानों पर और अनेक समुदायों के बीच में, अनेक लोगों के बीच में प्रवास होते रहता है। उनके जो प्रवास के बाद में और उनका जब चिंतन चलता है, अनेक अखिल भारतीय अधिकारी उनके साथ बैठ के और स्वयंसेवकों का अनुभव, उस पर चिंतन होते रहता है साल भर। तो चिंतन जब होता है तो आगे आने वाले समय में हमको कैसे आगे बढ़ना है, इसके लिए संकेत जो है वो स्वयंसेवकों को इसमें मिलता है।
इस बार कोरोना महामारी को ध्यान में रखकर और कोविड 19 संबंधी नियमों का पालन करते हुए उत्सव में सीमित संख्या में स्वयंसेवक उपस्थित रहेंगे। इस वर्ष पथ संचालन और शारीरिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति नहीं होगी।
विजयादशमी के पर्व पर हर साल नागपुर के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में कार्यालय में होने वाला ये कार्यक्रम महज एक कार्य नहीं है, बल्कि एक विचार है। ये विचार कहलाता है कि कैसे चुनौतियों के वक्त अनुशासनात्मक तरीके से कदमताल करते हुए इन चुनौतियों पर जीत हासिल करनी है। शीर्षलार, DD News, नागपुर।